जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पंकज चौधरी और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Pankaj Fauji group. दोस्तों आज के लिए वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जो बच्चे SSC GD या दूसरी प्रिपरेशन कर रहे हैं, दूसरे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए हम 10 क्वेश्चन लेकर आए हैं। इसमें से आपको अगर 5 क्वेश्चन आप सही करते हैं तो आप ब्रिलियंट माने जाएंगे और आप क्वालिफाई करने की स्टेज पे हैं। तो मैं एक सीरीज लेकर आया हूं जिसमें मैं आपके gk या दूसरे सब्जेक्ट के क्वेश्चन आपसे पूछूंगा। तो चैनल पर बने रहिए, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपके सामने, दोहरी नागरिकता निम्न में से किसकी विशेषता है? ये SSC GD का क्वेश्चन है। इसके चार ऑप्शन आपके सामने है, एकात्मक सरकार, संघीय सरकार, संसदीय सरकार और राष्ट्रपति शासी सरकार। तो इसमें आपको आंसर देना है दोस्तों, बताइए कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका संघीय सरकार। जी हाँ, संघीय सरकार इसका राइट आंसर है। तो सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं, उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रिटें जारी की जाती हैं? ऑप्शन है इसके दो, तीन, पाँच और छः। तो आपको बताना है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा रिटें जारी की जाती हैं, तो इसका राइट आंसर होगा, आपको पता होगा, आप बताएंगे कमेंट। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा इसका पाँच, इसका राइट आंसर होगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? ऑप्शन है आपके दो, बारह, पंद्रह, बीस। तो इसका आपको राइट आंसर देना है। दोस्तों राइट आंसर आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं, जिससे और अपना स्कोर भी बताएं कि आपका कितना स्कोर है, जिससे कि हमें एक आइडिया लग जाए कि आप कितना क्वेश्चन कर पा रहे हैं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बारह। जी हाँ, इसका राइट आंसर बारह है। चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। तो दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने है, भारत के संविधान में शामिल राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों की अवधारणा किसके संविधान से ली गई थी? ऑप्शन है आपके ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, कनाडा और आयरलैंड। जी हाँ, ये आपके चार ऑप्शन हैं। आपको बताना है कि निर्देशक सिद्धांतों की अवधारणा कहाँ से ली गई है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों आयरलैंड। जी हाँ, डी इसका राइट आंसर है, आयरलैंड से लिया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, देश के सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर इन चीफ कौन है? ऑप्शन है आपके रक्षा मंत्री, प्रधानमंत्री, तीनों सेवाओं में से वरिष्ठ चीफ और डी है आपका राष्ट्रपति। तो आपको बताना है कमांडर इन चीफ कौन है। देखिए रक्षा मंत्री जो होता है तीनों सेनाओं का होता है, प्रधानमंत्री नहीं होता है किसी का भी। तो इसका राइट आंसर है इसका राष्ट्रपति। जी हाँ, राष्ट्रपति जो है सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर इन चीफ होता है। चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः है, यदि राष्ट्रपति अपने पद से त्याग पत्र देना चाहे तो वह किसे लिखकर ऐसा कर सकते हैं? आपके ऑप्शन है पहला लोकसभा अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश। जी हाँ, आपको राष्ट्रपति के त्याग पत्र के बारे में ऑप्शन दिए हुए हैं, इसके आपको आंसर देना है। आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं आपका आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, उपराष्ट्रपति। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात है, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत थी। जी हाँ, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत थी, इसका आपको आंसर देना है। ऑप्शन नंबर ए है कृषि, बी है आपका व्यापार, सी है चाक पर बनाए कर मिट्टी के बर्तन, डी ऑप्शन है बढ़ईगिरी। जी आपको इसका आंसर देना है। चार आपके ऑप्शन है। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कृषि। जी हाँ, इसका राइट आंसर है कृषि।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है। ऑप्शन है आपके ऋग्वेद से, मत्स्य पुराण से, भगवत गीता से, मंडोक उपनिषद से। ये आपके चार ऑप्शन है। आपको आंसर देना है कि भारतीय प्रतीक पर उत्तीर्ण सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option option number D, Manduk Upanishad से ये लिया गया है। दोस्तों
क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध वह शासक कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था? आ, आपके ऑप्शन है समुद्रगुप्त, बिंदुसार, चंद्रगुप्त, अशोक। आपको राइट आंसर देना है दोस्तों। इसमें से ए बी सी डी में से कौन सा सही आंसर? तो सही आंसर है इसका सी, चंद्रगुप्त। जी हाँ, इसका राइट आंसर चंद्रगुप्त है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर टेन, टेन क्वेश्चन आ गया है, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? जी हाँ, क्वेश्चन नंबर टेन आपका, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? दोस्तों आपके ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, आपका ऑप्शन नंबर सी है अशोक, ऑप्शन नंबर डी है बिंदुसार। ये चार आपके ऑप्शन है, इसमें से एक आपको चूज करना है सही आंसर। दोस्तों इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल subscribe कर लीजिएगा। हम आपके लिए लेटेस्ट वैकेंसी और अदर इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाते रहते हैं। अगर आपका प्यार मिलता रहा तो हम आपको gk, हिंदी और दूसरे सब्जेक्ट पर आपको क्वेश्चन लाते रहेंगे, आपका ज्ञानवर्धन देते रहेंगे। तो इस क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा, राइट आंसर होगा दोस्तों option number A Chandragupta Maurya. Question number ten का आंसर होगा चंद्रगुप्त मौर्य।